नमस्कार फ्रेंज, स्वागत है आपका एक और बहतरीन टुटोरियल में, चोकि हम सिलाउट में करने वाले हैं, जैसा कि सिलाउट की टुटोरियल को बहुत लोगों ने पसंद भी किया था, बहुत लोगों ने कहा भी था कि सर मुझे कुछ सिलाउट में और भी केरेक्टर र लेना यार क्योंकि बैसिकली मैं आप लोगों के लिए बनाता हूं कोई चार्जस नहीं है इस पर तो कहीं न कहीं यह बहुत अच्छी बात है और इस विडियो में मैं धन्यवाद कहना चाहूंगा कश्यप ना में उनका एसपीएडिट फैड़ी विएपएस कष्ध और भी आसे बहुत सारे नाम है जिन्नोंने एक मैंने चैनल को सब्सक्राइब किया है तो बहुत-बहुत धंच्यवादingenel को सब्सक्राइब करने के लिए ऐनक वीएफीक्स पी एधिट and Genex ये सारे लोग जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब किया है आप सबको बहुत भाँध धन्यवाद चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बात करते हैं सिलाउट में रोटो के बारे में सो हमने वीडियो को ये चेक किया और वीडियो को चेक करने के बाद और अगर मैंने यहाँ पर देखा तो यहाँ पर 24 Aps था तो सबसे पहले 25 Aps को कर देशें किसी भी रोटो को करने के लिए या फिर किसी भी काम को करने के लिए जब भी आप कोई भी काम करेंगे VFX में कोई भी प्रजेक्ट बनाते हैं तो सबसे पहले उसको अच्छे से परस हो जाएगा और खिचडी बात हो जाएगी और फिर आपको को समझ में आने वाला है नहीं तो हम एक बार फुटेज को प्ले करके देख लेते हैं 52 तक का फ्रेम है हमारे पास और यह इनको हमें रोटो करके बाहर निकालना है तो चलिए अभी हम यहाँ पर रोटो करते ह लिए दो तीन चीजों का ध्यान अगना बहुत जरूरी होता है क्या होता है कि अगर आप सपोस मान लो कि अगर आप रोटो कर रहे हो तो रोटो में दो तीन चीजें हैं जिस पर आपको ध्यान रखना है राइट क्या है तो पहला चीज क्या है पहला चीज है कि बी में अगर points हो को लेते हैं तो उतना ही उसको manipulate करना या फिर उसको edit करना उसको arrange करना आपके लिए ज्यादा आसान रहेगा कोसिस यह भी करना है कि बहुत सारे बच्चे अक्सर यह करते हैं कि उनको कोई एक रोटो के लिए दिया जाता है इंडस्ट्री में टेस्ट और वो क्या करते हैं कि फटा फट एक यहां से spline सुरू करते हैं और यहां से लेकर यहां तक ऐसे बना लेते हैं फिर उसी को जैसे त सिंगल पार्ट निकालके करिए यह आपके लिए बहुत ज्यादा बहतर होने वाला है बहुत ज्यादा हेल्प करने वाला है आपको तो जब भी आप रोटो करें तो पार्ट पार्ट में करें ना कि धड़लने से बस उठाया एक ही spline में सब रोटो मार दिया वो कभी भी नह होगा और उसके जो splines होंगे जो ages बनेंगे वो बहुत ही बेकार बनेंगे और फिर इंडस्ट्री में पास नहीं हो सकता और नहीं आपको जॉब मिलने वाली है खास करके रोटोस्कोपी तो बहुत ही सोच समझ के करना है बहुत ही easy way में करना है कभी कभी क्या होता कि कोई footage ह हमें मिल जाती है जिस footage में हमें ages समझ नहीं आता हाला कि अगर हम इस वीडियो की बात करें इस footage की बात करें हला कि footage में इस footage की quality भी उतनी ज्यादा अच्छी नहीं है footage की quality काफी खराब है लेकिन लेकिन आप फिर भी इस पर काम कर सकते हो क्योंकि इसके age बहुत ही clear लेकिन बहुत-बार यहाँ जाता है कि आपको age clear नहीं दिखता है कभी-कभी तो वह बहुत-ज़़ादा white हो जाता है वह बहुत-जया-डा light हो उस footage में जिसकी वज़़ह से भी आपको उसके ages नहीं दिखते है और कभी-कभी बहुत जादा लाइक वो dark रहता है जिसकी वज़े से भी आपको edges नहीं दिखते हैं तो उसके लिए आपको क्या करना है उसके लिए आपको यहाँ पर दो option दिये हैं दियान से समझेगा gain and gamma आप यहाँ से इसकी gain बढ़ा दीजे जैसे आप gain बढ़ाएंगे न तो देखिए यह वाला park चला यह खतम यह पार्ट में आपको समाज आपको नहीं आ रहा है अगर आप इसको down करेंगे तो देखिए आपको यहाँ पर सब को समझ में आ रहा है तो इसलिए यह भी बहुत important है जब भी आप करेंगे तो इनको आपको जरूर देखना है अगर कहीं पर आपके footage में ओवर light है या फिर footage बहुत जादा dark है तो आप तो आप तो आसा gain गामा को adjust करके उससे देख सकते हैं आने वाले footage पर आप देखिए तो आपको समझ में भी आ जाएगा तो यह तो हो गए अभी कि हमारा चलो यह setup हो गया कि हमें किस तरीके से करना है अब यहाँ पर हमें रोटो करनी है अब रोटो करने के लिए आपको क्या करना है कि यहाँ पर देखो रोटो के बहुत सारे tools है जैसे यह टूल्स है यहाँ पर है कुछ और यह जो basically यूज़ा तर यूज़ा आप कर सकते हों मैं आपको recommend करूंगा कि आप ज्याधा तर करें इसा नहीं है अपपर आपको सबसे पहले प्रेप्लैंड हो जाना है कि हमें क्या करना है मैं अभी प्लाइन कर रहा हूए पहले इसको रोटो निकाल लेता हूँ पहले फुटेज को देख लीजे कि ज्यादा डीफीकल्टिस ऑ नहीं है। अभी आपा को क्या करना आप चाहो तो अगर आपको लगता है कि मैं रोटोatore का स्टार्ट करना चाहता हूँ इधर से इधर जाओंगा चलेगा जी कुछ प्राब्लम नहीं है अगर आप चाते हैं इधर से करने के लिए इधर से भी आप कर सकते हैं तो चले मैं सबसे पहले आपको दिखाता हूँ यहां पे कि हेर दिखा जो रोटो है वो आप कैसे करेंगे तो मैं यहां से ले लिता हूँ-πά случай के लिए- typing आप है जैसे आप यहां पर क्लिक करेंगे यहां पे लेरा क्रियेट हो चाएगा और और उसके बाद आपको यह लाइन्ज भी दिखने अगे यहां पर तो यहां पर मुझे समझ नहीं आ रहा है तो मैं यहां पर थोड़ा सा gamma को down करूँगा जैसे थोड़ा सा gamma को down करूँगा तो मुझे कि यह यहां पर थोड़ा उठा हुआ है और यहां थोड़ा सैसे डाउन है तो कोशिस करना है कि आपको इधर रखनी है इसको ठीक है यहां पर ऐसे रखनी है और एक इंपोर्टेंट चीज में आपको बताना चाहूँगा कि आप कंट्रोल जेट कर लिजेए अभी आपको यहां पर करना क्या है कि करना यह है कि जब भी आप इसको करेंगे तो पहले जूम कर लिजेगा और यह दोनों पिक्सल के बीच में ड्रॉइंग कीजेगा ठीक है वह ज्यादा आपका बैतर होगा तो मुझे क्या करना है इन दोनों प देनम आजाते हैं यहां पर यह देखिए और यहां से थाच सा गामा कम कम करेंगे हमें ऐसा एक चीज याद रखिएगा कि आपको जो भी करना है यह आउटर यानि कि जो एक्स्टर्नल लाइन हमने ड्रॉग किया है न मेन यही एक्स्टर्नल लाइन है जिसे हमें एडिट करनी है हमें इंटिरियर वाले यानि कि इस लाइन को हमें एडिट करने की कोई खास जरूरत नहीं पड़ेगी तो हमें उस पर ज्यादा ध्यान ने लेगा अच्छा एक यहां पर चोटी सी प्राब्लम हो गई है कि यह जो लाइन है यहां से ज्वाइं नहीं हुआ है तो यहां पर लियर अल्रडी कर देता हूं पहले एंड वंस अगें मैं यहां से स्टार्ट करता हूं प्राइए यहां पर यहां पर अब यहां पर इसके थोड़ से जो गेन गामा है अगर नहीं भी ओगा तो हम बाद में इसको अड़ेस्ट कर सकते हैं कोई टेंशन वाली बात नहीं है इसको कम करके रखते हैं गामा को आगया यह पहला लेयर होगया और अभी आप इस लेयर पे इसको rename कर सकते हैं राइट क्ली करेंगे यहां पर rename कर देजिए और इसको कर देजिए कि head top head top तो यह naming जरूर करिएगा ने तो आपको बाद में कुछ समझ नहीं आएगा कि आप actual में क्या कर रहे हैं आपको क्या करना है कुछ समझ नहीं आने वाला so naming बहुत ही perfectly और बहुत ही अच्छे तरीके सबको करना है हो गया यह अब मैं क्या करूंगा कि अब मैं सीधा जाओंगा 10 frame पे 10 frame पे आओंगा सीधा and इसको ऐसे करके select करूंगा और करके मैं इसको ले आओंगा इधर इस side अब मुझे क्या करना है कि इससे select करना है और इससे यहां ले जाना है इससे select करना है और इससे यहां रखना है एक तम बारी की से हम अपने को करना है इसलिए बहुत ही सोच समझ के आप करिएगा मैं यह जो direct 1 से 10 फ्रेम में आया इसके एक फायदे है सिलाउट में क्या होता है कि अगर आप 1 से 10 के बीच में करते है आप 5 फ्रेम भी ले सकते हो 15 फ्रेम भी ले सकते हो यह पहले चोक आउट कर लेना है अभी जैसे मैं सीधा 20 में जाऊंगा पहले चोक आउट कर लेना है कि हमें कहां से रोटो लेनी है उसके बाद जो इंटर जो फ्रेम से उसमें हमें बस थोड़ी थोड़ी अनिमिशन करने होंगे और हमारा काम बन जाता है यहां पर आएंगे थोड़ा सा स्कोर से गेन को इसका गामा जो बढ़ा लेंगे और इंको अट्जिस्ट कर लेंगे राइट कुछ इस तरीके से हमने कर लिया एक से बीस तक हम आ गए अब हम सिधा जाते थीस पे मैं जो आपको प्रोसेस बता रहा हूं अगर आपने फॉलो किया तो ट्रस्ट मी आपको रोटोस्कोपी में तो एटलिस कहीं कोई प्राब्लम नहीं होने वाला है और अच्छा खासा आप जॉब को भी जॉब इंट्रव्यू जो रोटोस्कोपी को होते हैं उसको भी आप क्रैक कर सकते हों यह हो गया उसके बाद हम आजाते हैं सिधा फॉर्टी में और फॉर्टी में विकॉज यह बहुत ज्यादा जूम हो चुका है भी फुटेज तो हम इसे थोड़ा साइड जिस्ट करेंगे यहां पर ऐसे इस तरीके से बहुत ही सावधानी के साथ करना है एकदम बिलकुल हडवडाना नहीं को जो रोटो है वो पूरा पेसेंस का खेला है पूरा पेसेंस का ही खेला है इसमें और कुछ होता ही नहीं है और मैं सीधा जाओंगा 52 में और मैं जाओंगा यहां पर रखूंगा इसको एक साइड आप फिक्स करके रखें और दूसरे साइड को एड़ेस्ट करिए अगर आप यहां पर देखेंगे एक बार मैं प्ले करके आपको दिखा दूँ तो देखो कुछ इस तरीके का हो रहा है लेकिन काफी हद तक हमारा रोटो कंप्लीट हो चुगा अब अब हमें इसके इंटर फ्रेम पर करना है अब हम पांच फ्रेम पर काम करेंगे ठीक है अब हम पांच फ्रेम पर काम करेंगे 10 फ्रेम कात हो गया बस अब इनको खाली अज़ेस्ट करते जाएए आपको एक बात पता ही है कि सब कुछ अल्रडी हमारा मेंटेन हो चुका है वह तो आपकी जो रोटो है वो काफी बढ़ियां देख सकती है मैं आपको पर फ्रेम करके दिखाता हूं एक दो तीन चार पाँच छे साथ आट नो डस बहुत अच्छे से यहां पर रोटो हमारा हो चुका है अब हम आज आते पंद्रा फ्रेम में थोड़ा एंदे को पंद्रा फ कि उसके बाद हम आते हैं यहां पर 25 और आजाते हैं यहां पर कि दन है उसके बाद आते हैं 35 में और बस इसको अड़ेस्ट ही करना है अब तो और कुछ करना है नहीं 45 और यह देखो अल्मोस्ट अड़्जेस्ट हो चुका है इसमें आपको कुछ नहीं करना है अब एक बार आप यहां से इसको प्ले करके चेक किजिए तो काफी हद तक इसका हेड़ वाला जो पॉर्शन है वह हो ही चुका है देखो अब आप यहां पर आकर बीच बीच में आपको यहां पर अब मैं आपको सेजिस्ट करूँगा कि आप पार फिर्फिर्म जाईए अंसिंपल आपको यहां पर ऐसे अज़स्ट करना है और मैं एक बार दादूँ इसके पर फ्रेम यानि कि धूसरे फ्रेम पर जाने का जो सोट क्ट है वो क्या है वो है आपका पेज अप एंड पेज डाउन पेज़ डाउन आप करेंगे तो आप दूसरे फ्रेम पे चले जाएंगे और यह देखे पेज़ डाउन किया और इधर से आकर इसको भी कर लेंगे दस में तो हुआ हुआ था लेकिन दस में यहां पर थोड़ा सा मुझे मिश्टेक दीख रहा है कोई बात नहीं 11 12 में यहां पर मिश्टेक है पकड़िए और इससे सीधा सेट कीजिए और एक चीज और ध्यान देना कि आपको नहीं ज्यादा मूव मत किजिए गानी तो वह पूरा यह दिखने लगेगा बहुत ज्यादा एनिमेट होता हुआ दिखेगा इसलिए एजिच को बहुत ज्यादा मूव नहीं करना है और जूम करके भी आपको काम करना है जहां पर लगें जूम कर लिशेगा डन यहां पर भी आ जाओ मैं पर फिर्म जा रहा हूं एक हाथ हमारा पेज अप पेज टाउ मूफ जहां पर लगता है कि मूफ से काम चल रहा है तो आपको मूव कर लेना है ना कि हर जगा एजिस को मैनिपलेट नहीं करना है तो एज बहुत जादा फ्लक्ट्ट होता हुआ दीखेगा हो यहां पर आ गए देखिए यहां तक सही है सब कुछ सही है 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 दन करें है और इसे थोड़ा सब करें है है इसे डान किजिए है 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 अब है है मैंने कर दिसक्ति दिट बटन दबा दिया था तो पेज अप किजिए यहां तक सही है पेज मैं यहां पर आता हूं कि यहां पर गड़ बढ़ी है तो इसे पर सेलेक्ट करो है तो कभी-कभी तो आपको अंदाजे पर भी मारना होगा हुआ है हुआ है यहां पर आते हैं सब को स्लेक्ट करते हैं और स्लेक्ट करके हैं तो मूफ कर लेते हैं कंट्रोल इस बीच बीच में करते रहिएगा कहीं बंद हो गया तो फिर आपकी तो वाट लग चाहिए कि भाई लोग शो यहां पर आते हैं यहां पर बीच सब कुछ सभी है यहां पर आते हैं और यह दो बात करते करते हैं यह हमारा जो रोटो का पार्ट है बहुत अच्छे से कंप्लीट हो गया अब एक बार मैं इसको प्ले करके दिखा देता हूं आपको अब इसे चेक करना है तो यहां पर चार ओप्शन दिए गये हैं यहां पर यह सारे ओप्शन है विव ओवरले विव चानल और अल डाट अगर आप एप्रेस करते हैं तो आपको यह देखिए यहां पर कुछ इस तरीके साब को दिखेगा ओवरले में प्ले कर लीजे और दे दिख रहाता मुझे यहां अल्फा भी आपको दिख जाएगा और यहां पर भी आपको इस तरीके से दिख जाएगा ओवरले में तो बहुत जरूरी है देखना तो यह बातों ही बातों में आपका हेट का जो यह पार्ट है वो हो गया कंप्लेट ठीक है पूरा कंप्लेट हो गया अब मैं यहां पर अगर वन प्रेस करूं और अगर आप यहां पर फोर प्रेस करें तो आपको सिफ कटा हुआ पार्ट दिखेगा और यह प्रेस करेंगे तो देखिए यह आपका हो गया अगर आप जीरो प्रेस कर देते हैं तो यह आपका ओवरले हट जाएगा अभी आपक का complete जो रोटो वाला पार्ट है वही सिप दीखेगा तो देख लीजिए अब अगर आप देखेंगे तो कहीं कहीं कुछ-कुछ गड़वड़ी है बर डोंड वारी वह सब हम लोग मैनेज कर सकते हैं अब वापस हम one press कर देंगे यह आ जाएगा जिरो प्रेस कर देंगे तो हमारा ओवरवरले भी यहां पर आ जाएगा चलिए अब हम आते हैं नेक्स्ट इस फ्रेम पे अभी देखो यहां पे मैं चाहूं तो इधर से भी रोटो स्टार्ट कर सकता हूं एक चीज मैं और आपको बहुत इंपॉर्टेंट बता देखो यहां पे तो थोड़ी सी गड़बड़ी है इस फ्रेम पे हमने कुछ किया ही न कर लिया है कोई टेंशन वाली बात नहीं यहां पे भी है इधर कर लो एंद इधर में भी आप देख लो चलिए डन सो यह हमारा पूरा का पूरा पाट भी एंद जुद है हम चाहें तो रिधर से भी स्टार्ट कर सकते हैं कोई बड़ी बात नहीं है रिधर सब्सक्राइब करें चलिए मैं आपको करके दिखा लेता हूं अब यह हो गया तो इसे ना यह अगर मालों लों कि यह आप इसको select नहीं कर सकते हैं ठीक है तो अभी हम क्या करेंगे अभी हमें यहां से start करना है रोटो तो again I will click on base here tool and then I will start from here और कुछ इस तरीके से आप इसको select करना हूँ अब यहां पर पहले करके आप देख लो ए प्रेस करो तो देखिए overlay and पकाइदा हमारी यह चीज़ें आ चुकी है कि कोई tension नहीं मैं यहां पे और भी बढ़ियां वाला ट्रीक आपको समझाने की कोशिश करता हूँ नहीं से समझ और पीछे मतलब हम direct 45 frame पर आ जाएंगे कोई tension नहीं है आप इसको select करेंगे और select करने के बाद आप यहां पर click करके you can like scale it आप इसको इसे scale भी कर सकते हैं scale कर लिया अभी हमें क्या करना है कि अभी हमें आना है इसके उपर this one is the reshape यह आपको जो भी reshape करनी है तो मैं इसको select करता हूँ यहां आप ऐसे कर लेता हूं और इससे हमें यहां रखना है क्योंकि मैं सिर्फ यह आँख वाले portion को भी फिलाल मैं करने की कोशिश करना हूँ और इससे यहां देखिए हो गई चीज़ सो यहां से यहां तक आपका complete यहां से यहां तक complete अब आज आते हैं थोड़ा भाई 40 में 40 में भी देखिए आपको यहां पर select करना है और इससे पहले छोटा करना है कली जैसे वापसरी से मैं यह और यहां पर भी हम आएंगे और इसको में से ऊपर रख लेंगे यह देखें अभी आप 4 प्रेस करके देख लो कि आपका सब सही आ रहा है जी यहां बिल्कुल सही आ रहा है और वापस से 1 प्रेस कर दीजिए हो गया अब आए जाते हम सिधा 35 में 35 में भी से हमें छोटा करना है विकॉस यह जो सीन था यह जूम होकर आया था तो इसलिए हम यहां पर यह काम करना पड़ता है बार-बार डन मैं यहां पर आते हैं सेलेक्ट करते हैं इससे इहां लगा लेक्ट इससे भी अंदर की और यहां पर आजाओ और यहां से आप इसको ऐसे बना लो अगर आप आल्ट दबा के करेंगे तो आप सिंगल हैंडल को भी यूज़ कर सकते हैं सिंगल हैंडल को हो गया अब आ जाते हैं हम यहां पर 30 में 30 में भी सेम केस है इसे छोटा करना पड़ेगा और छोटा कर निकले आप चाहो तो और शिफ्ट दबा के करो अगर आपको एकदम एकुरेट बराबर करनी है शिफ्ट दबाईए और आज यह यहां पर रिशेप टूल पर क्लिक कीजिए और वापास से यहां आए एंड यहां आए हो गया आजाओ अब ट्वंटिफाइव में अगें स्लेक्ट और प्रेस शिफ् इससे स्लेक्ट करेंगे हम वापस आएंगे 20 में वापस इसको सेलेक्ट करेंगे थोड़ा जसे छोटा करेंगे और इस बार यहां देखिए यह बाहर निकल रहा है उसे अंदर क्यों डालेंगे और यहां पर एक छोड़ा सा मिश्टेक यह भी Ctrl-Alt रवाके ऐसे कर लेता हूँ अनु आपसे इसको लॉक करते हैं select this one go to layer that's it और देखो आखें भी एदम प्रापर तरीके सो गईगे आ जाते हैं 15 में select करेंगे सब को this time I will use this one select this reshape done done अब आज जाने आज से 10 फ्रेम में select all और अभी आपको सिफ और सिफ यहां फोकस करना है और कहीं मत करना सिफ और सिफ यहां फोकस करो इस पॉइंट पर बाकी सब को कुछ दिर के लिए बूल जाओ सिफ इस पॉइंट पर फोकस करो पांच अब अब इस वन में भी हमें क्या करना है सिफ इसको यहां लाना है अब हम इसको प्ले करके देख लेते हैं और यह देखिए काफी बढ़िया यहां पर आपको रूटो मिल सकते हैं अब हमें इन बिट्विन फ्रेम को भी काम करना है तो मैं चाहता हूँ यहां पर सब से पहले और यहीं से स्टार्ट करता हूँ इसे स्लेक्ट कर लिए और चाहो तो आप इससा कलर भी चेंज कर सकते हो जो भी कलर में आप रखना चाहो आप रख सकते हो ताकि आपको समझ में आई की भीया कौन-कौन अलग-अलग है इसको रखा हुआ है अब मैं जाता हूँ पेज अप क्योंकि हमें पीछे जाना है पेज अप करेंगे अगर आपको लगता है कि थोड़ी सी कन्फूजन आपको ज्यादा हो रही है तो आप पहले एक साइट का कर लो बाद में दूसरे साइट का कर लेना सब चलेगा से यह ए एक गराट कर एक एर एक ए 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 कर देखो इदम पर्फेक्ट जा रहा है भी कहीं कोई दिक्खत वाली बात नहीं है यहां पर थोड़ी सी गड़वड़ी मुझे नजर आ रही है तो मैं इसको तूरत यहां पर सेट करेंगा यहां पर गड़वड़े ठीक केजिए कि देखो यह भी गड़वड़ है यहां पर तो इसका भी आप लॉक खुल लो जहां पर गड़वड़ी दीख रहा है तो गड़वड़ी पहले ठीक ही कर लीजिए कि मैंने बहुत जूम में काम कर रहा हूं इसलिए भी यह समझा रहा है अच्छे से जब काम हो जा तब लॉक कर देना है कि देखें यहां पर गड़वड़ है कि दन है कि सो अभी अगर मैं इसका ए प्रेस करूं ओबर ले मोड़ आ जाएगा और यहां पर आकर आप इसको ले करके देख सेकते हैं कि आप इसे 4-1 प्रेस किजे ए फर दो बार प्रेस किजे से जीरो प्रिस किजी और अब ही आप इसको देख लिजिए तो आप इसको देख सकते हैं कि कितनी आसानी से यह रोटो हो रही है और जहां पर जो गड़बड़ी देगा हम बाद में भी इसको solve कर सकते हैं कोई issue नहीं है जैसे यहां पर हमको लगता है कि थोड़ा सा गड़बड़ है तो मैं इसको select करूँगा इसके lock खोलूँगा और प्रेस करूँगा और साथ इसको यहां पर से दबा दूँगा इसके अलावा भी तरीके हैं इसको ठीक करने के वह भी मैं आपको बाद में लता हूंगा तो यह देखे है तो अभी इस पार्ट का रोटो हमने complete कर लिया है अब हम आते हैं पर just one place कर देते हैं इसको भी लॉक कर देते हैं और यहां से हम आ जाते हैं भी सीधा लास्ट फ्रेम पर है अब देखो इधर से आपको बागी चीज़ की रोटो करनी है आप इदर मस्ती में करो कोई टेंशन वाली बात नहीं है हडवड़ करना ही नहीं है सो अभी हम चाहें तो इसके बॉड़ी का भी कर सकते हैं से बॉड़ी वाला जो पार्ट है बॉड़ी वाला पार्ट को भी कर सकते हैं तो चलो सबसे पहले तो मैं इसके यही वाला कीजिए रीनेम नाम देगा इसका हेड टॉप टू क्योंकि उसके नीचे ही है लॉक करके रखो इसको आ जाओ यहां पे और अभी ले लो बेजियर और देन ड्रॉ दिस वन कुछ इस तरीके से ठीक है और जूम करके देख लीजिए कि हमने सही ड्रॉ किया है कि नहीं तो नहीं हमने थोड़ा सा गड़वड किया है हमें थोड़ा और अंदर रहना पड़ेगा सही है बिल्कुल सही है चैलिए सो यह मेरा सेप अभी ड्रॉ गया अब आप ध्यान से पहले यह देखिए कि कहां तक आता है 15 तक आते आते यह कुछ इस तरीके से यहां पे आ गया यानि कि बैक फिस जो था यह था एना पीज डाउन करो आज आउं यहां पर यह देखो तो यह जो है यहां से यहां से अगर आप देखेंगे तो यहां से इसका नाक वाला पक्रेस्ट आ था मैं क्या कर रहा हूँ पेहले इसको स्रेक्षे करता हूं और सेलेक्ट करें कि यहां तक स्कोर से बना लेता हूं सिर्फ यहां तक द्यान से समझीएगा मैं एक चीज़ दिखा रहा हूं आपको पेज़ डाउन करिए और पेज़ डाउन में भी आप इसको यहां तक रख लेजिए दन दन तो अगर आप देखेंगे तो यह यहां से यहां तक का ठीक है यहां तक ठीक है अब इसके बाद क्या है तो इसके बाद देखो यह नाक वाला पॉर्षन सामने आ जा रहे है यहां से यहां से नाक वाला पॉर्षन सामने आ जा जा रहे है तो यहां तक ठीक है इसके बाद यहां पर आकर आप क्या करो कि इसको उठा कर, sorry इसको उठा कर बाहर कर दो, मतलब यहां से इसकी जरुबत नहीं है और नाक हमारा आ कहां से रहा है, वो अब हमको चेप करना है नाक तुमारा यहीं से आ जा रहा है, ने देखिये basically यह वाला ठीक है अब ही देखो यह जो फ्रेम है one and इसको हम two पे ले जाते हैं two में इस फ्रेम को हमें ठीक करना होगा इस two में two तक तो हम इस फ्रेम को लाई सकते हैं यूज कर सकते हैं और यहां पर यह से जाद दो done two तक हो गया and आप जाएं थ्री में three से हमारा यह नाक आ रहा है यहां से हमारा नाक वाला पूसन आ रहा है तो अभी हमें क्या करना है कि again मैं यहां पर जाएंगा वेजियर में and I will just draw I will just draw for a nose yes I will just draw for a nose अद तुरत इसका हम नाम भी दे देंगे nose अब आप निक्स फेम में यह और इस नोस को अड़ेस्ट कीजिए पहले इसको बंद करके रखिए और नोस को यहां पर प्राक्टिस करना है सिब नोस चीए अपने को तो अभी सिब नोस पर ही फोकस करेंगे और हम कहीं किसी भी चीज के बारे में सोचने की जुरूत नहीं है इस वज़े से भी कहीं न कहीं बहुत फेमस है क्योंकि एक तो इसका इंटरफेस बहुत बढ़िया है और दूसरे में आप बहुत इसली रोटो कर सकते हो आ जाते हैं यहां पर कि यहां यहां समझना है इसके अंदर की चीज़ें को हमको जानने की कोई जुरूत नहीं है क्योंकि उसको में कुछ करना ही नहीं हो तो अंदर में है वह ऐसे भी दीखेगा नहीं सी जास्ट आइम टेकिंगा नोस सी विस नाक वाले पॉर्शन की ही रोटो की जा रही है भी अब यहां तक आगे न अब इसमें आके आप क्या करो कि इस नोस को पकड़ो और बाहर निकल दो क्यों बाहर निकल देना है क्योंकि अब हम यहां से इन फैक्ट इन फैक्ट यहां से हमें एक और यह लेना होगा जो की यहां से ड्रो होगा जिसके अंदर नाक तो आटोमेटिकली कबर हो जाना है कुछ ऐसे है तो इधर जाएंगे आप अब इधर जाकर सबसे पहले आपको क्या करना है कि यह वाला जो पूर्शन है इसको बाहर निकाल दीजिए है तब देखो जैसे ही तुम सेकेंड पर जाओगे यह यहां पर आपको अपने आप अटेच्छ हो जाएगा ठाट पर जाएए और दें जिस ट्राइटू काप्चर फ्रेम फ्रेम यह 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 कि मिद्धर और ऐसे बहुत ही इसी तरीके से कि अभी हम यहाँ पर निकाल पा रहें विकॉज हमने उतने प्रॉपर तरीके से इसको एड़ेस्टमेंट करके रखा हुआ था पहले से सी यह देखिए यहाँ पर फिर सम कर रहे हैं और सॉरी उन्हें डिलीट प्रेस कर दिया था अके पहले आप इदम रॉफली यहाँ पर डाल दीजिए फिर आप एडिट कर लीजिएगा इसको लास्टमेंट करते हैं एक बार और यह देखिए यह जो यह वाला जो पॉर्शन ने नाक वाला तो यहाँ से माला नाक काम ने ड्रॉ किया था तो यहाँ पर आके सबसे पहले इस वाले पॉर्शन का लॉग खोलिए और इससे सिलेक्ट करिये और यहाँ पर आकर सबसे पहले इसको बाहर निकाल दीजिए और चलिए अब मैं आपको कंट्रोल एस करता हूं और वन प्रेस करता हूं लाइक फॉर और यहां तक पहले मैं आपको दिखाता हूं कि इसकी हमने क्या रूटो करी हुई यह यह देखिया है अंदर में यहां पर जो जर्क हो रहा है उस पर आपको ज्यादा ध्यान नहीं देना है क्योंकि यह वाला जो पॉर्शन यह जो आ रहा है यह जो जर्क हो रहा है इस पर आपको ध्यान नहीं देना है क्योंकि यह वाला जो पॉर्शन आ रहा है यह तो अपना है हाथ में है तो द्यान ने देना है अभी एज़ेश को आप देखिए तो यहां तक आपका रोटो जो है बहुत अच्छे से कंप्लीट हो चुगा है तो इस तरीके से आपको रोटो करनी है बहुत ही बारीकी के साथ करनी है तो उमीद है कि यह जो मास्टर क्लास भी रोटो का स्टार्ट हुए है मास्टर क्लास का यह जो पहला पार्ट है आपको समझ आ गया होगा तो अगर कोई कन्फ्यूजन है तो आप कमेंट बाक्स पर बना क्वेश्शन टाइप कर दीजे इंस्टाग्राम पर फॉलो करके वहां पर भी कनेक्ट हो जाएए और वथसब्स की एक कमिनिटी तो आप वहां पर भी जोईन हो सकते हैं और वहां पर भी हमसे बात कर सकते हैं बाकियों के साथ भी आप बात कर सकते हैं तो चलिए इस वीडियो को रखते हैं इतना ही अगर वीडियो अच्छी लगी हूँ तो लाइक, सेयर और सब्सक्राइब कर लेना और कमेंट करना बिल्कुल भी मत बुलना and most important कि इस वीडियो को देखने के लिए बाद बाद दन्यवाट